इसी एक वीडियो में सभी important यंत्रों के बारे में बता देंगे और आपको अच्छे से समझा भी देंगे। अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया तो आपको अच्छे से याद भी हो जाएंगे। आपको वीडियो बस पूरा देखना है। थर्मामीटर, तो थर्मामीटर जो है इससे नापते हैं ताप। इससे क्या नापते हैं? ताप नापते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, थर्मामीटर से ताप नापते हैं। और थर्मामीटर आपने देखा भी होगा, जब आप बीमार हो जाते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, तो वो थर्मामीटर के द्वारा आपका तापक्रम चेक करते हैं और वह जीभ के नीचे थर्मामीटर लगा देते हैं और उसमें तापक्रम जो भी आता है, और अगर आप स्वस्थ हैं तो आपका तापक्रम आता है अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस। परीक्षा में यह भी पूछा जाता है। तो आप समझ गए, थर्मामीटर से मापा जाता है ताप। अब एनीमोमीटर क्या है? तो एनीमोमीटर से वायु की गति और दिशा मापी जाती है। अब हाइड्रोमीटर क्या है? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जो हाइड्रो है, हाइड्रो कहाँ से लिया गया है? पानी का सूत्र होता है एच टू ओ, मतलब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिलने से पानी बनता है। तो जो हाइड्रो शब्द है, इससे आप समझ गए कि यह द्रव से संबंधित है। तो हाइड्रोमीटर से द्रवों का आपेक्षिक घनत्व नापा जाता है। अब घनत्व को अंग्रेजी में कहते हैं डेंसिटी, और यहाँ पर ड्रो लिखा हुआ है, यह डी से लिया गया शब्द है, मतलब डेंसिटी मतलब घनत्व से लिया गया शब्द है। तो आपको परीक्षाओं तक ध्यान रखना है, हाइड्रोमीटर से द्रवों का घनत्व मापा जाता है। अब है हाइग्रोमीटर, तो हाइग्रोमीटर से आर्द्रता मापी जाती है। अब आर्द्रता क्या होती है वो समझो। बरसात के दिनों में जब पानी बरस जाता है तो बहुत ज़्यादा उमस होती है, उमस को ही कहते हैं आर्द्रता। तो हाइग्रोमीटर से आर्द्रता मापी जाती है। इसके अलावा आपने देखा होगा गर्मियों में जब आप गिलास में पानी भर देते हैं तो उसके आसपास पानी की बूंदें आ जाती हैं। तो यह क्या बताता है कि वायुमंडल में आर्द्रता है। वायुमंडल में अधिक आर्द्रता है तो ज़्यादा उमस होती है, आपको गर्मी ज़्यादा लगती है। तो समझ गए आप, हाइग्रोमीटर से आर्द्रता मापी जाती है।
अब है स्पीडोमीटर क्या है? तो स्पीड, स्पीड माने गति, स्पीड माने गति, तो आप समझ गए, स्पीडोमीटर से गति मापी जाती है। अब स्पीडोमीटर लगा कहाँ रहता है? तो यह मोटरसाइकिल में लगा रहता है, बस में लगा रहता है, कार में लगा रहता है। तो उससे पता चलता रहता है कि गाड़ी अपनी कितने पर चल रही है, 50 पर चल रही है, 70 पर चल रही है। तो स्पीडोमीटर से अपन गति का पता लगा लेते हैं, आपकी गाड़ी कितनी तेज चल रही है। अब एस्ट्रोनॉमी क्या है? तो एस्ट्रोनॉमी जो है, अंतरिक्ष का अध्ययन एस्ट्रोनॉमी कहलाता है। अब है लैक्टोमीटर क्या है? तो देखो, दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर से पता कर लेते हैं। आप किसी दूध डेयरी पर गए और आप एक बाल्टी में दूध भरे हैं, उसमें आपने पानी मिला दिया, तो दूध डेयरी का जो मालिक है वो लैक्टोमीटर से पता कर लेगा कि आप इसमें कितना पानी मिलाकर लाए हैं। तो मतलब दूध की शुद्धता जो है लैक्टोमीटर से पता की जाती है। अब है माइक्रोफोन क्या है? तो माइक्रो माने होता है छोटा और फोन माने फोन। आपने कभी किसी वीडियो में देखा होगा कि टीचर्स एक माइक लगाए रहते हैं, तो वो छोटा वाला माइक है उसे ही कहते हैं माइक्रोफोन। अब माइक्रोफोन जो है वो करता क्या है, परीक्षा में इस पर प्रश्न आ जाता है, वो हम आपको यहाँ पर बताने का प्रयास कर रहे हैं। तो माइक्रोफोन जो है ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। माइक्रोफोन क्या करता है? माइक्रोफोन आवाज को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ये आपको परीक्षा तक ध्यान रखना है। अब है स्फिग्मोमैनोमीटर क्या है? तो देखो, स्फिग्मोमैनोमीटर, आप डॉक्टर के पास गए होंगे, डॉक्टर एक पट्टा जो है आपके बाएं में लगा देता है, बाएं में लगा देता है, तो वो बाएं में लगा देता है, उसे ही कहते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर। उससे एक पता क्या लगाते हैं? उससे धमनियों में बहने वाले रक्त का दाब पता लगाते हैं। तो समझ गए आप, धमनियों में बहने वाले रक्त का दाब पता लगाते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर से। अब रक्त का दाब होता क्या है? तो मतलब रक्त कितनी तेजी से बह रहा है, कितनी धीमी गति से बह रहा है, इसका पता लगाते हैं। अगर रक्त तेज गति से बह रहा है तो हाई ब्लड प्रेशर है आपको, कम गति से बह रहा है तो लो ब्लड प्रेशर है, ऐसा भी चेक किया जाता है।
तो स्फिग्मोमैनोमीटर से रक्तदाब मापा जाता है। अब अल्टीमीटर क्या है? तो अल्टीमीटर से ऊंचाई मापते हैं। जैसे कि एक प्लेन अंतरिक्ष में उड़ रहा है तो उसके पायलट को यह पता कैसे लगेगा कि प्लेन कितनी ऊंचाई पर उड़ रहा है? तो उसको पता लग जाता है अल्टीमीटर नामक यंत्र से। अब है बैरोमीटर क्या है? तो बैरोमीटर से वायु दाब मापा जाता है। बैरोमीटर से क्या मापा जाता है? बैरोमीटर से वायु दाब मापा जाता है। अब है सीस्मोग्राफ क्या है? तो सीस्मोग्राफ यंत्र से भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। और किस पैमाने पर मापी जाती है? तो रिएक्टर पैमाने पर मापी जाती है। अब है डायनेमो क्या है? तो जिनके पास ट्रैक्टर है उन्हें जरूर पता होगा डायनेमो के बारे में, जिनके पास कार है उन सभी को पता होगा डायनेमो के बारे में। तो डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, और जिससे होता क्या है, उससे उसमें जो बल्ब लगा रहता है वो जलने लगता है, फिर वो उजाला देने लगता है। इस तरह परीक्षा में यह important यंत्र आए हैं, तो इन्हें आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा आपके पास और भी हैं तो उन्हें भी आप याद रख सकते हैं। इस तरह आपको याद रखना है। परीक्षाओं में हमेशा एक दो प्रश्न इनसे बन जाते हैं और परीक्षा में आते रहते हैं। और आप सभी जानते हैं कंप्यूटर क्या होता है, तो कंप्यूटर एक यंत्र होता है, हाँ ठीक है। और इतने ही important थे। हम आपको अगले वीडियो में और important प्रश्न बताएंगे, इसलिए आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें आप।